कि केवल इतना जानना चाहता हूं अब देज़िए बाइस सर्फ ने ज्यागन एज ग्रूप में संख्या क्या होगी उसकी मुझे बहुत अच्छा लगा कि नेता दुरोधी दल को अब जन संख्या की चिन्ता होने लगा ज़िए करने के लिए हम लोग समान कानून की बाग करना चाहते हैं एक प्रदेश एक कोर्स एक मुल्य यानि एक देश एक कानून यह भी जोड़ते से और अच्छा होगा प्रदेश में शिक्सक भरती की प्रकरिया को पुरी इमानदारी पुरी पारदर्शी तरीके से संपन्न करने के के लिए ही एक नया सिक्सा आयो गठन के लिए एक बिल लेकर की आई है और मुझे लगता है बिल पर आपको भी अपनी बात को रखने का और उस पे चर्चा करने का उसरत प्राप्त होगा जो भी अम उन्हें सुझावाएंगे सबकार उसका स्वागत करेगी माने मंती जी की में बात सुनदा था मानी मंती जी ने भी बहुत सी बाते रखी अनिम्प्रॉइम्मेंट को लेकर मैं आप से माने मंती केवल इतना जानना चाहता हूं कि उन्होंने नैशनल एडूकेशन पॉलिसी पर बताया जो आने वाली है इनकी जो आ चुकी है लागू होगी मेरा केवल एक छोटा से खवाल है कि 2017 से लेकर के 2022 में जो एज गुरूप है 15 साल का उसमें कितने बच्चों की संख्या बढ़ गई है 2017 से लेकर के 2022 तक 15 साल के गुरूप में बच्चों की कितनी संख्या बढ़ गई है क्या उन बच्चों के भविस के बहतर बनाने के लिए और उनको नौकरी रोज़गा दिलाने के लिए आपके नैशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहर और खासकर उत्तव बगेसी सरकार, डेवल इंजन की सरकार, जो ये कहते हैं कि अनिप्लॉइमेंट रेशो हमारा ही है, इंप 2017 से 2022 के बीश में, जो एज गूप 15 साल का है, वो संख्या कितनी होगी, कितने बच्चे आ गए होगी उसकी, संख्या क्या होगी उसकी, संख्या क्या होगी उसकी, मुझे बहुत अच्छा लगा, कि नेता गुरोधी दल को अब जन संख्या की चिंपा होने लगा है, अद्धेश्ट होते हैं, और सवाल यह है, अगर मुझेंदी च्छासी में को बताना चाहें, उसे को नियंकित करने के लिए ही, हम लोग समान कानून की बात करना चाहते हैं, अगर मुझें को अध्यक जिस, अगर मुझें चाहते हैं, इतना पेसेंस रखना चाहिए, जब मैं खड़ा हूँ, मैं आपकी बात को सुनका था, जब मैं खड़ा हूँ, मैं तो वही बोलने के लिए आया हूँ कि आपको जनसेंखा की चिंता हो रही है, मुझे इसमें अच्छा लगा, कि इसको कैसे कंटोल किया चाहिए, मैं जब जब फी, पहले भी सोच रहा था कि चलिए समाजवादियों में तुस्तो प्रोग्रेस हुई है, और प्रोग्रेस देखे, अच्छा है, सरकति के वारे में सोचना चाहिए, ये पांच नंबर के प्रशन में भी मान्य बेस्टिक सिक्सा मंत्री से प्रशन पूछा जा रहा था, एक प्रदेश, एक कोर्स, एक मुल्य, यानि एक देश, एक कानून, ये भी जोड़ देखे तो और अच्छा होता है, सरकार क्या कर रही है, ये तो सरवे बताते हैं, अनिम्प्लाइमेंट रेट, अजय लाइप चल्ला है, आजय बहुत धनिवाद आपका, लाइप अनिम्प्लाइमेंट रेट, यह employment उप्लग्द कराने पे ही निर्वर करता है और 2016-2017 में उत्तरप्रदेश का unemployment rate उन्नीस से दिख्था उन्नीस फीस्थी से दिख्था और आज के दिन पर यह unemployment उत्तरप्रदेश का तीन से चार के बीच में उनकी खाता है भोज़कार के उसक फिर्जित हुए है परसी तरीके से नौक्रिया मिल लई है लोगों को इमानदारी से नौक्री मिल लई है और नौक्री की बोई भी प्रक्रिया मान्य न्यायले के द्वारा बीच में इसलिए बादित नहीं की जाती है क्योंकि मान्य न्यायले को भी मौलूम है कि प्रकरिया में पारेदर्सिता है प्रकरिया में पूरी सुचिता है और पूरी इमांदारी के साथ सरकार इस कारेक्रम को आगे बढ़ा रही है उत्तर प्रदेश के इस प्रसेप्शन के कारण ही Global Investor Summit में 36 लाग करोड रुपे के निवेश के प्रस्ताओं परात हुए है जो कि एक करोड नए नौकरी और रोजगार का सिर्जन उत्तर प्रदेश के अंदर करेगी यह भी उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए एक औसर है और उत्तर प्रदेश के युवाओं को पकिनी की दिश्टे सक्सम बनाने के लिए ही दो करोड युवाओं को टैबलेक और स्मार्ट फोन उपलब पे करवाई जा रहे हैं